ओम नमो भगवते रामकृष्णाय। सार्थक परिपूर्ण जीवन के लिए महत्वपूर्ण सीख। स्वामी जगदात्मानंद जी महाराज जी की महान पुस्तक जीने की कला से। अध्याय एक, छोड़ो चिंता दुश्चिंता को। आत्मज्ञान की प्राप्ति ही भारत का आदर्श रहा है। इस बारे में इन दो प्रसंगों में चर्चा की गई है। राष्ट्र के समक्ष आदर्श एवं शक्ति परीक्षण। पुराकाल से ही भारतवासियों का ऐसा विश्वास था कि ईश्वर और आत्मा आदि इंद्रियातीत तत्व सनातन सत्य हैं और इनकी अनुभूति के लिए वे सतत प्रयत्नशील रहे हैं। ईश्वर या आत्मा की अनुभूति को व्यक्ति या राष्ट्र के लिए सर्वोच्च लक्ष्य माना गया था। इन इंद्रियातीत आदर्शों में इतनी रुचि होने का क्या कारण था? इसका कारण इस तथ्य में ढूंढा जा सकता है कि बीच बीच में इस देश में दैवी गुणों तथा सच्चे आध्यात्मिक ज्ञान से परिपूर्ण महापुरुषों का आविर्भाव होता रहा है। पाश्चात्य जगत को यदि विज्ञान का घर कहें तो निस्संदेह भारत को धर्मों और आध्यात्मिक ज्ञान का घर माना जा सकता है। भारत में सामाजिक आचार संहिताओं का निर्माण आध्यात्मिक पूर्णता या मोक्ष प्राप्त करने के उद्देश्य से आध्यात्मिक जीवन की सुदृढ़ नींव पर किया गया। समाज का हर व्यक्ति अपने जन्मजात गुणों के अनुसार विवेकपूर्ण अपने कर्तव्यों को पूरा करके आध्यात्मिक पूर्णता या मोक्ष प्राप्त कर सकता था। पूर्व काल के महापुरुषों का यह दृढ़ विश्वास था। ये विचार ग्रंथों के जड़ पृष्ठों में ही नहीं, अपितु आचरण में उतारे जाते थे। इतिहास ऐसे आचरण के यथेष्ट दृष्टांत देता है। शक्ति परीक्षण। एक पाश्चात्य दार्शनिक ने एक बार कहा था, हमारे पास एक दूसरे से प्रेम करने को प्रेरित करने वाले तो नहीं, परंतु एक दूसरे से घृणा तथा कलह करने को उकसाने वाले पर्याप्त धर्म हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो हम धर्म की गौण बातों को लेकर आपस में झगड़ते रहते हैं। क्या ईश्वर ने ही सभी प्राणियों में प्राण संचार नहीं किया है? Sri Ramakrishna कहते थे कि गांव के तालाब के पदार्थ को कोई जल तो कोई पानी कहता है। जीवन के सभी रूपों को क्रियाशील बनाने वाली शक्ति की विभिन्न धर्म के अनुयायियों द्वारा विभिन्न प्रकार से अनुभूति और उपासना की गई है। आज भी लोग इस मूलभूत सत्य से अनभिज्ञ रहकर आपस में झगड़ते हुए कहते हैं, हमारे भगवान बड़े हैं, तुम्हारे छोटे हैं, या हमारा धर्म सत्य है, तुम्हारा धर्म झूठा है।
मनुष्य की सज्ञानता पर भगवान शायद हंसा करते होंगे। यदि ईश्वर हमारे लक्ष्य हैं तो आध्यात्मिक जीवन ही पथ है। भय, क्रोध, चिंता आदि ईश्वर की ओर ले जाने वाले मार्ग की बाधाएँ हैं। संभवतः वे भक्त की ईश्वर में विश्वास निष्ठा की परीक्षाएँ हैं। जब भौंकता हुआ कुत्ता हमें काट खाने को दौड़ता है तो हम घर के मालिक को पुकारते हैं। घर का मालिक आकर कुत्ते को शांत करके हमारा स्वागत करता है। जब कभी आपको मानसिक कठिनाइयाँ सताती हैं तो आप भगवान को पुकार कर और उनकी शरण में जाकर राहत पाते हैं। अंधेरा हो तो क्या हम केवल यहाँ अंधेरा है, यहाँ अंधेरा है, चिल्लाकर ही अंधेरे को मिटा सकते हैं? केवल प्रकाश से ही अंधेरे को मिटाया जा सकता है। चिंता व भय से त्रस्त हो जाने पर केवल उनका रोना रोने से हमें राहत नहीं मिल सकती। उनसे बच निकलने के लिए हमें ज्ञान के प्रकाश की ज़रूरत है। हमारे मन और हृदय को प्रबुद्ध हो जाना चाहिए। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री ramakrishna अर्पणमस्तु।